हलो एबरीवन वेलकम बैक टू माई चैनल दोस्तों एक बड़ा धमाका अब बेरी बेरी बीक ब्रेकिंग न्यूज दोस्तों प्रदेश सरकार सरकारी नोकरियों में करने जा रही है कुछ बड़े बदलाव बहुत बड़ा धमाका है दोस्तों प्रदेश की योगी सरकार बहुत कुछ करने जा रही है सरकारी नोकरी अब होगी मील का पत्थर दोस्तों मौलिक न्यूक्ति से पहले पांच वर्स की कठिन संबिदा सेवा जरूरी यानि मौलिक न्यूक्ति आपको मिलेगी या नहीं मिलेगी इसकी कोई गारंटी नहीं है प्रतेख वर्स आपकी होगी परिच्छा और अगर परिच्छा में 60% से कम मांक्स आए तो आपको कर दिया गया नोकरी से बाहर यानि कन्फर्मेशन के पहले मौलिक न्यूक्ति के पहले पांच वर्स की एक तपस्या करनी होगी समूख खा और गाह की नोकरीयों की तलास वाले ऐसे अग्भेर्थियों को दोस्तों बहुत बड़ा धमाका है आईए देखते हैं और पढ़ते हैं कि खबर को बिस्तार से कि क्या न्यूज है समूख खा वा गाह की भरती प्रक्रिया में बड़े बदलाओं की तैयारी में प्रदेख सरकार एक तो पहले से ही सरकारी नोकरियां नहीं मिल रही हैं लोगों को अगर किसी तरे से सरकारी नोकरी मिल भी जाती है तो पांच बर्स के अंदर आपसे ऐसी जो है कटिन संबीदा सेवा ली जायेगी कि आप खुद ही सरकारी नोकरी छोड़ करके बाहर आ जाएंगे तो दोस्तों आईए देखते हैं खबर को विस्तार से हाँ तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस खबर को सभी समाचार पत्रों ने प्रमुखता से छापा है समूखावा गा की भरती प्रक्रिया में बड़े बदलाव की तयारी में प्रदेश सरकार अब पांच वर्स की सम्विदा सेवा से सुरू हो सकती है सरकारी नौकरी हर छे माँ पर मुल्यांकन हर वर्स में 60 प्रतिशत से कम अंग तो नौकरी से बाहर पांच वर्स की कठिन सम्विदा प्रक्रिया में छटनी से बचे तभी पक्की नौकरी की सोगार इसके पक्ष में क्या तरक है मित्रों कर्मियों की दक्षता बढ़ेगी देश भक्ती के भाव का होगा विकास वाह क्या बात है नई ब्यवस्था के पक्ष में या तरक दिया जा रहा है कि इसे राज कर्मिचारियों की दक्षता बढ़ाने नैतिक्ता देश भक्ती एवं कर्तब पराणता के मुल्यों का विकास करने में मदद मिलेगी वित्तिय बैभार कम होगा इस सरकार समूखावा समूगा की भरती प्रक्रिया में बड़ा बदलाओ करने पर विचार कर रही है प्रस्तावित बवस्था में चैन के बाद कर्मचारियों को सुरुवाती पांच वर्स तक सम्विदा के आधार पर नियुक्त करने की योजना है इस दोरान उन्हें नियमित सरकारी सेवकों को मिलने वाले अनुमन्य सेवा संबंधी लाव नहीं मिलेंगे पांच वर्स की कटिन सम्विदा सेवा के दोरान जो छटनी से बच पाएंगे उन्हें ही मौलिक नियुक्ति मिल सकेगी सासन का कार्मिक विभाग इस प्रस्ताव को कैबिनेट के समच्च विचार के लिए लाने की तयारी कर रहा है इस प्रस्ताव पर विभागों से राह मस्विरा सुरू कर दिया गया है वर्तमान में सरकार अलग-अलग भरती प्रक्रिया से चैन के बाद संबंधित संवर्ग की सेवा नियमावली के अनुसार एक या दो वर्स के प्रोवेशन पर नियुक्ति देती है इस दवरान कर्मियों को नियमित कर्मी की तरह बितन वा अन्यलाव दिये जाते हैं वे वरिष्ट अफसरों की निगरानी में कार करते हैं नियमित होने पर वे नियमानुसार अपने जिम्मेदारी का निर्वान करते हैं पर प्रस्तावित पांच वर्स की मौजूदा संभीदा भर्ती और इसके बाद मौलिक नियुक्त की कारवाही से समूखा वा गा की पूरी भर्ती प्रक्रिया ही बदल जाएगी। पूरी कर सकेंगे उन्हें मौलिक नियुक्ति दी जाएगी। इससे सरकारी विभाग समूखा एवं गा के पदों पर नियुक्ति संभीदा पर एवं विन्यमित्ती करण नियमावली 2020 कहा जाएगा। क्या बात है। PCS, PPS वा PCS जे ही बाहर प्रस्तावित नियमावली सरकार के समस्त सरकारी विभागों के समूखा वा समूखा गा के पदों पर लागू होगी। इसके दाइरे से केवल प्रादेशिक प्रसासनिक सेवा, कारेकारी एवं नियाइक साखा तथा प्रादेशिक पुलिस सेवा के पद ही बाहर होगे। सम्मिदा नियुक्ति के लिए एहम होगे ये प्रावधान। योपी सरकार सेवक अनुसासन एवं अपील नियममली 1990 लागू नहीं होगी। सासकी कार से यात्रा पर भेजे जाने पर ही यात्रा वा अन्यभत्ते दिये जाएंगे। कर्मी को नियमित सरकारी सेवकों को अनुमन सेवा सम्मंधी लाव नहीं मिलेंगे। संबंधित पद की अरहताओं वा आरच्छन आधि से संबंधित प्रमाण पत्र आधि फरजी पाये जाने पर सेवा समाप्त कर दी जाएगे। नियुक्त कर्मियों को नियत बेतन। संबिदा पर नियुक्त ब्यक्ति को समुखावा गाह के संबंधित पद का राज सरकार द्वारा निर्धारित मुद्रा इस्फित अधारित नियत बेतन दिया जाएगा पांच बर्स की संविदा आवाधी निर्धारी सर्थों पर पूर्ण होने पर संबंदित ब्यक्ति को संगत सेवा नियमावली में इस्थान देते हुए मौलिक नियुक्ति दी जाएगी यूपी में सर्कारी सेवा की पदों का ब्योरा समूगा 26,726 समूगा 58,869 समूगा 8,17,613 और समूगा 3,16,605 नोट आकड़े एक अप्रेल 2019 के अनुसार हैं तो ये रहा दोस्तों आज का ब्रिक बेकिंग न्यूज यानि आने वाली पिडियां तरस जाएंगी सरकारी नोकरियों को यदि आपके बच्चे सरकारी नौकरी का सपना देख रहे हैं तो उन्हें इस सपने से बाहर लाइए इस डाइलेम्मा से बाहर लाइए इस कलपना से बाहर लाइए और उन्हें कुछ और छेत्रों में लगाने की कुशिश करिए क्योंकि सरकारी नौकरी बनने जा रही है मील क पत्थर किसी तरह अगर नौकरी में आ भी गए तो गारंटी नहीं है कि आपको जो है मौलिक नियुक्ती मिल ही जाए यानि कब आप बाहर निकाल दिये जाए यह तो प्राइबेट से भी जो है बदतर नियमाली होने जा रही है तो दोस्तों सावधान हो जाए अपने बच्च आया होगा इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई खबरों के साथ नई चीजें लेकर तब तक के लिए गुड़ बाई